Hi friends, welcome to Galaxy photo store. आज हम आपके लिए एक नया वीडियो लेके आए हैं एक नए प्रोडक्ट के बारे में, जिसका नाम है Lilliput A seven S field monitor. Field monitor पहले तो मैं आपको बताता हूँ क्या होता है। जैसे कि अपना कैमरा होता है, उसके अंदर जो इनबिल्ट स्क्रीन होती है वो होती है थ्री इंचेस की मैक्सिमम। तो इसके अंदर दो प्रॉब्लम्स आती हैं। एक तो किसी किसी कैमरा की टिल्ट स्क्रीन नहीं होती जो बाहर निकल जाए, तो उसमें आपको जब आप गिम्बल पे यूज़ करते हो तो आपको व्यू दिखाई नहीं देता, या आप लो एंगल पे शूट करते हो तो व्यू दिखाई नहीं देता। जैसे आप कैमरा नीचे गया, सामने तो कोई दिक्कत नहीं आती, लेकिन लो एंगल पे ऐसे टिल्ट करके आपको देखना पड़ता है, तो वो प्रॉब्लम आती है जिसकी स्क्रीन इनबिल्ट होती है। एक तो उसके लिए आपका फील्ड monitor काफ़ी यूज़फुल है। प्लस जिसका साइज़ छोटा है या उसकी क्वालिटी स्क्रीन की अच्छी नहीं होती तो एक्चुअल कलर्स नहीं पता चल पाते, तो उसके लिए भी आपका फील्ड monitor काम आएगा। और तीसरा एडवांटेज इसके अंदर ये है कि अगर आप आउटडोर में काम कर रहे हो तो नॉर्मली इसकी इस स्क्रीन की ब्राइटनेस कम होती है और इस पर कोई सनशेड नहीं है, तो स्क्रीन दिखती नहीं है डे लाइट में। तो अगर आप फील्ड monitor लेंगे तो आपको स्क्रीन प्रॉपर दिखाई देगी, सारे कलर्स दिखाई देंगे। और इसके साथ एडिशनल फीचर्स इस स्क्रीन में ये भी होते हैं कि इसमें पीकिंग फंक्शन होता है जिससे आप फोकस चेक कर सकते हो। बाकी फॉल्स कलर होता है जिससे आप अपना एक्सपोजर चेक कर सकते हो, जेब्राज और हिस्टोग्राम्स, उससे आपको पूरा एक्सपोजर लेवल पता चल जाएगा। अगर आप मैनुअल पे शूट करते हो, जो मोस्टली प्रोफेशनल मैनुअल पे शूट करते हैं, तो इन चीज़ों से आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो एक बार मैं आपको अनबॉक्स करके दिखा देता हूँ। ये है सेवन इंच का monitor है lilliput का, फोर के असिस्ट इसका नाम है। तो फोर के असिस्ट का मतलब ये है कि कोई भी कैमरा जो फोर के कैमराज आजकल आ रहे हैं उससे कंपैटिबल है, लेकिन जो इसकी खुद की रेजोल्यूशन है वो फोर के नहीं है, वो है आपकी नाइनटीन ट्वेंटी इंटू बारह सौ। तो एच डी से थोड़ा सा ऊपर रेजोल्यूशन है, लेकिन कोई भी फोर के कैमरा में जब इसको प्लग इन करोगे H D M I cable के साथ तो ये फुल स्क्रीन आपको आउटपुट दे देगा। ऐसा नहीं है कि फोर के पे आपका रिजल्ट नहीं आएगा। तो ये इसका मतलब है फोर के असिस्ट, तो फोर के रेडी इसको बोलते हैं। तो ये आपका monitor निकला है सेवन इंच lilliput का। इसमें रबड़ इन्होंने सिलिकॉन खुद ही लगा रखा है क्योंकि फील्ड में कभी गिर भी जाती है चीज़, तो और स्क्रैचेस वगैरह से प्रोटेक्ट करने के लिए। इसके अंदर यहाँ पे थ्रेड है एक नीचे जहाँ पे आपका माउंट हो जाएगा, और इधर ऊपर एक थ्रेड है अगर आपको ऊपर से माउंट करना है, जैसे टॉप से कहीं से। और जो इसके बटन्स हैं, यहाँ पे ऑन ऑफ का बटन इधर है, फंक्शन बटन है कस्टम फंक्शंस के जिसको आप सेट कर सकते हो, ये एग्जिट बटन है और एक रोलर है। रोलर से आपके सारे कंट्रोल हो जाएंगे मेन्यू के, जब मैं आपको ऑन करके आपको दिखाता हूँ। प्लस एक साइड इसका हेडफोन जैक है क्योंकि इसमें साउंड भी आती है एच डी एम आई से, तो इसमें हेडफोन जैक दिया गया है। और इधर एक पावर अडॉप्टर का इनपुट है जिससे आप बिजली से भी चला सकते हैं। अगर आपको लंबा शूट, जैसे एज ए director monitor आप यूज़ करो कि शूट कोई और कर रहा है, देख आप रहे हो दूर से, लंबी केबल लगा के या वायरलेस एच डी एम आई लगा के, तो उस केस में आप इसको बिजली से भी चला सकते हो लॉन्ग शूट में। बाय डिफ़ॉल्ट इसके अंदर जो सिस्टम है वो बैटरी पावर का है क्योंकि पोर्टेबल डिवाइस है, तो इसके अंदर इन्होंने एक बैटरी प्लेट दे रखी है।
तो इसके अंदर हम कंटेंट्स देखते हैं। एक ये एच डी एम आई केबल है, जो केबल इसके साथ आती है वो है मिनी एच डी एम आई। तो ये dslr में तो लग जाती है, लेकिन mirrorless में आजकल माइक्रो एच डी एम आई आ रही है, तो वो अलग से लेनी पड़ेगी, जैसे सोनी और जेड सिक्स वगैरह, R five, R six, G H five, ये वाली लेकिन आपके dslr में लग जाएगी। जैसे मेरे पास अभी निकॉन का dslr है या मार्क फोर वगैरह जितने भी चल रहे हैं उस पर लग जाएगी। और एक इसका हॉट शू है बॉल हेड वाला, उसमें आप इसको कहीं पे भी माउंट कर सकते हो, कैमरा पे या रिग पे। और अगर आपको एक्स्ट्रा हैंडल लगाते हो गिम्बल पे, हैंडल के साइड में भी आ जाएगी, एल ब्रैकेट टाइप आते हैं, डबल हैंडल पे भी आ जाएगा इस बॉल हेड के थ्रू। तो ये बॉल हेड है। एक इसका बैटरी प्लेट है, ये एफ नाइन सेवेंटी की प्लेट है, ये इस पर ऐसे अटैच हो जाती है स्लाइड होके, जैसे नॉर्मल होती है। ये आपकी अटैच हो गई क्लिक करके, फिर यहाँ से लॉक। तो इस पर आपकी एफ नाइन सेवेंटी की बैटरी लग जाएगी, जो स्टैंडर्ड एल ई डी वाली बैटरी है, हम उसी से चलाएंगे। और इसके अंदर एक है सन शेड, जो आउटडोर में आपको बता रहा था कि आउटडोर में नॉर्मली धूप तेज़ होने से स्क्रीन दिखाई नहीं देती, तो आप करेक्टली देख नहीं पाते एक्सपोजर और फोकस। तो ये सनशेड इस पर लग जाएगा ऐसे वेलक्रो से, इसमें वेलक्रो सिस्टम है इनबिल्ट इसके अंदर, ये ऐसे ही बस लगा के आपको रखना है, रोज स्टिक हो जाएगा। अभी आपका सनशेड लग गया, ये सनशेड आ गया। फिलहाल मैं आपको भी फंक्शंस दिखा रहा हूँ तो मैं हटा दूंगा, आउटडोर में इसको लगा लेंगे। ये इसका सनशेड है, इजी टू रिमूव है। और आप देख सकते हैं इसका साइज़ काफ़ी बड़ा है। तो एक बार मैं केबल लगा के आपको दिखाता हूँ तो कि क्या रिज़ल्ट आता है इसके ऊपर। ये बैटरी है, बैटरी इंक्लूडेड नहीं है, बैटरी आपको अलग से ख़रीदनी पड़ेगी। अप्रॉक्सीमेटली आपकी बैटरी मीडियम साइज़ की छः सात सौ रुपये से स्टार्ट हो जाती है। ये स्लाइड हो गई, क्लिक, ग्रिप एकदम ओके है। अभी अब बाइट ऑन हो गया आपका, ऑन ऑफ से। अभी इसमें नो सिग्नल है क्योंकि हमने कुछ लगाया नहीं है। पहले मैं आपको मेन्यू सिस्टम दिखा देता हूँ, फिर इसको एक बार कैमरे से कनेक्ट कर लेंगे। ये आपका जो डायल है, डायल से अगर आप घुमाओगे डायल को तो इसमें बाय डिफ़ॉल्ट ये फंक्शंस आ जाते हैं। ब्राइटनेस जिसको आप कम ज़्यादा कर सकते हो, अगला दोबारा दबाओगे तो कॉन्ट्रास्ट, जो स्क्रीन की कॉन्ट्रास्ट और ब्राइटनेस को कम ज़्यादा कर सकते हो। और फिर सैचुरेशन जो कलर्स होते हैं उसके बाद बाय डिफ़ॉल्ट ये सब फिफ्टी पे है। टिंट, शार्पनेस, ये सब आप कंट्रोल कर सकते हो डायल से ही। और वॉल्यूम, वॉल्यूम अभी हमने ज़ीरो करी है क्योंकि वॉल्यूम हमें रिक्वायरमेंट नहीं है। और जो फिर और जो मेन मेन्यू है वो आपकी इसी डायल को अगर आप लॉन्ग प्रेस करोगे रोल की जगह तो मेन मेन्यू आ जाएगी। मेन मेन्यू में भी वही फंक्शंस हैं। सबसे टॉप पे तो इस स्क्रीन की brightness, contrast, saturation, colour temperature, वो सब कुछ है। और अगर आपको इसमें जिस मेन्यू को ठीक करना है उसी मेन्यू के अंदर जाके डायल दबा के आप ऊपर नीचे जा सकते हैं।
और जिस चीज़ को आपको छेड़ना है जैसे, उसके ऊपर आप डायल को ही प्रेस करके उसी से कम ज़्यादा हो जाएगा। तो इजी सिस्टम है काफ़ी, एक ही बटन से सब कुछ है। और साथ में जो एग्जिट बटन अगर आपको बैक करना है तो एग्जिट बटन दबा दो, इससे एग्जिट हो गया तो प्रीवियस मेन्यू में आ जाएगा। सेकंड जो है उसके अंदर आपका ये है मार्कर्स और उसके बारे में है, जैसे अभी हमने मार्कर ऑन करवा है, ग्रिड बनी आ रही है स्क्रीन पे, इससे पता चल जाता है। जैसे रूल ऑफ थर्ड्स होता है कि आपको फ्रेम कैसा बनाना है, ये इसके अंदर है। और इसमें सेफ्टी मार्कर, ग्रिड, ये सब चीज़ें हैं इसके अंदर। थर्ड जो मेन वाला है वो है आपका फंक्शन। इसमें आप स्कैन कर सकते हो कि आउटपुट जिससे आपका स्क्रीन कैमरे के हिसाब से स्कैन कर लेगा, उस हिसाब से एस्पेक्ट रेशियो डिसाइड हो जाता है। और इसके अंदर आपका एक ये है जूम भी, अगर आपको और जूम करना है किसी तो जूम भी कर सकते हो, जूम इन जूम आउट। बाकी एस्पेक्ट रेशियो में आप चूज़ कर सकते हो कि फुल स्क्रीन चाहिए या सिक्सटीन बाई नाइन और वो सब। और जो चौथा फंक्शन है इसका वो है आपका मेन, जिसमें peaking, peaking colour, false colour, histogram, ये सब चीज़ें हैं। एंड में वॉल्यूम है और उसका सेटिंग है, जैसे कि आपका इंग्लिश लैंग्वेज हो गया, टाइमर हो गया, बैकलाइट का टाइम, ब्राइटनेस, रीसेट, ये सब चीज़ें हैं। और जो function F one F two जो है आपका, उसको आप वो भी कर सकते हो कॉन्फ़िगर कि भाई एफ़ वन से क्या होगा, एफ़ टू से क्या होगा। शॉर्टकट्स हैं बेसिकली, ये भी इसी लास्ट मेन्यू में है। तो अब मैं आपको एक बार कनेक्ट करके दिखाता हूँ। तो इसका जो कनेक्शन पॉइंट है वो यहाँ से एच डी एम है, तो आपको दो दिखाई दे रहे होंगे, एक इसमें इनपुट है और एक आउटपुट है। इनपुट तो कैमरे से इनपुट आएगा तो इसमें लाइव व्यू आएगा, लेकिन अगर आपको एक और किसी बड़े डिस्प्ले पे दिखाना है तो आप इसमें आउटपुट को भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें इसी में आप अगला जैसे टीवी है या कुछ भी डिवाइस है, दूसरा बड़ा monitor है, तो इससे आप आउटपुट भी ले सकते हैं। इसे बोलते हैं pass through, H D M I pass through इसके अंदर है। <clears throat> अब मैं कनेक्ट करके दिखाता हूँ आपको। तो ये मैंने इसको कनेक्ट कर दिया, पहले एच डी एम आई में डाला एक केबल को और दूसरी मैंने अपने कैमरे में डाल दी इस तरीके से, जहाँ पे अपना इनपुट था। अब जैसे मैं लाइव व्यू पे जाऊँगा तो स्क्रीन में आपका डिस्प्ले आ जाएगा। ये आ गया, आप देख सकते हैं कि फुल फुल स्क्रीन डिस्प्ले आ रहा है इसके अंदर। ये देखिए, तो ब्राइटनेस भी इसकी काफ़ी है तो दिख रहा है। और जो कैमरे के कंपैरिजन में आप अगर आप साइज़ भी देखिए तो कितना फ़र्क है। कैमरे का साइज़ है अपना 2.53 इंच और वो, तो इसमें आपको साइड डिटेल आएगी। ये अभी इसमें ग्राफ शो हो रहा है उसका पीकिंग वगैरह का। तो अब मैं आपको एक एक फंक्शन पे जाके आपको बताता हूँ। इसको एक जगह पे ही रख देते हैं ताकि आपको लाइव व्यू दिखता रहे। इस तरीके से सेट कर देते हैं कि कुछ फ्रेम में आए और आपको क्वालिटी पता चल जाए। ठीक है जी। अब इसके अंदर एक सेकंड, ये आ गया अपने हाथ में। तो इसकी जो मेन्यू में अब जाते हैं, ये आपका जो मेन फ़ंक्शंस हैं, पीकिंग। पीकिंग इसमें ऑन है तो ये अभी ऑटो फोकस पे लेंस है, तो ऑटो फोकस पे तो ये आउट ऑफ फोकस कुछ आपको दिख जाएँगे। जो रेड रेड इसके अंदर है, मैं थोड़ी डार्क कर देता हूँ ताकि आपको विजिबल हो जाए। ये देखिए, तो पीकिंग से आपको पता चल जाएगा फोकस का। थोड़ा जूम कर देता हूँ मैं। तो ये इसके अंदर पीकिंग ऑन है, तो अब आपको पता चल रहा होगा कि क्या चीज़ फोकस में और क्या चीज़ नहीं है। ये आउटलाइन आ जाता है। तो हम पीकिंग टेस्ट कर रहे हैं इसका, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। जैसे जैसे ये फोकस में आएगा तो जो जो चीज़ भी फोकस में है उस पर एक रेड कलर की बाउंड्री आ रही है। तो वो बेसिकली दिखाने का तरीका है कि फोकस में है। जैसे देखिए मैंने फोकस कर लिया, ये आपको दिख रहा होगा इस पर बाउंड्री आ गई। देखिए टेक्स्ट क्लियर है ना, तो इस पर रेड कलर की बाउंड्री आ गई। तो ये कॉन्सेप्ट होता है इसका। अभी हम ऑटो पे कर रहे हैं, लेकिन मैनुअल पे ये काफ़ी काम की चीज़ होती है। ये देखिए अब इसके स्पेक्स पे आपको ऑरेंज कलर की लाइंस आ गई ना, तो ये पीकिंग फंक्शन है। ऐसे इसमें हिस्टोग्राम का होता है। हिस्टोग्राम के अंदर आपको पता चल जाता है एक्सपोजर के बारे में जो आपका राइट में चल रहा है। एक बाकी इसमें फॉल्स कलर होता है। फॉल्स कलर से भी आपका यही होता है एक्सपोजर लेवल। जैसे जब आप लाइटिंग में शूट कर रहे हैं तो लाइटिंग के अंदर हर चीज़ पे अलग अलग लाइट पड़ती है। बैक लाइट अलग होती है, सामने लाइट अलग होती है, तो उसमें हर लाइट के हिसाब से फॉल्स कलर के अंदर अलग कलर बन जाता है। तो मैं आपको एक बार सैंपल दिखा देता हूँ फॉल्स कलर का भी। तो ये भी जैसे फोकस पे है, ये भी पीकिंग में आपको दिख ही गया होगा कि शार्प हो गया तो फोकस आ गया। फॉल्स कलर भी ऑन करके दिखा देता हूँ। ये फॉल्स कलर है, ये ऑन हो गए कलर्स। तो हर कलर का एक्सपोजर के हिसाब से शेड है, जिस पे जितनी लाइट पड़ रही है उस पर उतना डार्क कलर आएगा। ये देखिए, ये आपका फॉल्स कलर है। तो ये जब आप लाइट्स यूज़ करते हैं तो इस हिसाब से सेट कर सकते हैं कि भाई कलर कैसा, उस हिसाब अपना कुछ चीज़ डार्क रखनी है तो उसका वो शेड आ जाएगा। इससे आपको हेल्प हो जाती है। जब आप अगला सीन शूट करेंगे तो बैकलाइट हमेशा आपकी येलो ही रहेगी, फेस हमेशा ब्लू रहेगा, तो एक जैसी ड्रामेटिक। बाकी गूगल पे लिखा ही होगा इसका बारे में आप डिटेल पढ़ सकते हैं। और तो कोई ज़्यादा फंक्शंस है नहीं इसके अंदर।
एक जूम इन जूम आउट था, एक्सपोजर था, हिस्टोग्राम था। हिस्टोग्राम तो ऑलरेडी ऑन ही है जो साइड में आ रहा है, वो भी एक्सपोजर के हिसाब से, जैसे जहाँ पे लाइट ज़्यादा है वहाँ पे वाइट अलग आ जाता है। ये देखिए वो तो आ ही रहा है, ये देखिए तो ये एक्सपोजर है और हिस्टोग्राम है। अभी मैं इसका आपका भी इसको फॉल्स कलर को बंद कर देता हूँ। बस सारे फंक्शन हमने कवर कर ही लिए हैं। आपका ये एक्सपोजर लेवल, पीकिंग और हिस्टोग्राम का। बाकी इसमें वॉल्यूम है, वॉल्यूम अगर आप हेडफोन्स लगा के इसमें सुनना चाहो तो इसमें ऑडियो आ जाएगा एच डी एम आई के थ्रू। बाकी लास्ट मेन्यू में लैंग्वेज है और इसका बैकलाइट है और वो कस्टम फंक्शन का मैंने आपको बता ही दिया था। तो यही एडवांटेज है इसकी a7s की। काफ़ी ब्रांड्स के आते हैं monitor, तो ये इकोनॉमिकल है। अब इसकी प्राइसिंग की बात कर लेते हैं। इसका करंट प्राइस है 11,500 और जो इसकी एडवांटेजेस थी मैंने आपको बताई दी। साइज़ इसके अंदर 5 इंचेस भी अवेलेबल आता है, लेकिन 5 इंचेस में आपको वो एडवांटेज नहीं मिलेगी जो 7 में है कि भाई और बेटर आपको दिख जाएगा सारा जो डिटेल्स हैं। तो 5 इंच वही लोग लेते हैं जैसे गिम्बल्स वगैरह में जिनको लगता है कि भाई रनिंग शॉट करनी है, गिम्बल पे माउंट करना है। वैसे अगर आपका ज़्यादा मूवमेंट नहीं है तो 7 इंच ही प्रेफरेबल है, जैसे आप ट्राईपॉड पे माउंट कर लो या कैमरे के ऊपर लगा लो या director monitor की तरह यूज़ करना है तो 7 इंच है। और जो इसकी ब्राइटनेस है वो डे लाइट में आपको दिखेगी, जब शेड लगाएंगे तो डे लाइट में आपका विजिबल हो ही जाएगा। वो भी एक इसकी काफ़ी अच्छी एडवांटेज है। चलिए, thank you for watching.